इस वीडियो जनेंगे रुक्षर साथवी वार्षिक परिच्छा विशाद इज्ञान के प्रस्ण पेपर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इन प्रस्णों को अच्छे से त्यारी जरूर कर लीजिएगा प्रस्ण पहला रिक्तिस्थानों के पुर्ति कीजिए यहाँ पे पांच रिक्तिस्थान है पांचो रिक्तिस्थान एक एक नमबर इस तरह से खुल पांच अंका है यह पहला रिक्तिस्थान है रक्त खालिस्थान तक है तो इस खालिस्थान में आएगा संयोजी रक्त संयोज पाई जाती है, चमथा हज्जा लेग खालिस्थान विलायक है, तो चमथा में आएगा जालेग सारवात्रिक विलायक है, पाश्वा है H2O खालिस्थान का सूत्र है, इस खालिस्थान में आएगा H2O जल का सूत्र है, प्रसन दूसरा है सही विकाल कर चुन कर लिखिए, ओक्स इस्षी जन का सूत्र है यह है तस अपस्टन घह ओटु दूसरा है इंग मैं से तत्व है इन चारों अपस्टन में से हैं घह तामबा तीसरा है नंग त्वच हद्वारा्व्सवसंद करते हैं इसका सही أपस्टन है घह जोख चमथा है सूर्य से पिर्थफी ताग पहुशने में लगभा कितना समय लगता है इसका सही आपसान है घा 8 मिनाट पाच्वा है स्वास लेना रथा छोड़ना कहलाता है इसका सही आपसान है घा स्वाक्षवास प्रस्ण तीसरा है इनके उत्तार दीजिये कोई नव यहाँ पे जो दस प्रस्ण है इनने से कोई भी नव प्रस्ण को उत्तार देना है प्रस्ण पहला है रेकी सांथा समुद्र की एक एक खाज स्रिंखला नई दूसरा है तत्व किसे खाते हैं तीसरा अमल क्या है चाउथा ह एं उसमा केशू चाला किसे कहते हैं पाँचवा उत्ताल दरपण के दो उब्यों लीखिए पाँचवा के बार है छटवा प्रत शाया अरूप शायमें अंतार लखिए है शात्वा क् Cantonese पासरो प्रवातन चाहिए आप क्या समझते हैं आठवा प्रश्ण है धमनी और चिरा मे अंतर इस परस्ट किजिए इस तरह से आट प्रस्ण हो गया दो और प्रस्ण है जो आगे बता रहा हूं इन दस प्रस्ण में इसे कोई भी जो याद है उन्में से कोई भी नव प्रस्ण को उप्ता लिखना है प्रस्ण नववा है ब्रिक कहां इस्तित होते हैं प्रस्ण दस्वा है किसी वस्तु को कितने प्रकार से उस्तित किया जा सकता है इस प्रकार से दस प्रस्ण हो गया प्रस्ण चौथा इंगे उत्तर दीजिए ति यहां पे आठ प्रस्ण है दीशरा है पादा फार्मुन के नाम लिखे हैं, तीसरा हट्टी और उपास्ती में क्या अंतर है, छहथवा है अनुवरतम, किसे कहते हैं, पाच्वा है ऑर स्वा-श्व और धोने में अंतर लिखे, छहथवा अमीबा में आलाएंगी प्रजनान को चीत्र द्वारा समझाईए साथवा प्रसना है सचीत्र वार्णन कीजित चंद्र ग्रहन या सूर्य ग्रहन तो यहाँ पर दियान रखना है या तुछ जंद्र ग्रहन का या सूर्य ग्रहन का दोनों में से किसी एक का सचीत्रवाणन करना है प्रस्ना आकवा है पर जिवी मृतो जिवी को उधारना द्वारा समझाईए इस तरह से पूलाट प्रस्न है जिन में से जो भ्याद है उनहीं प्रस्नों को छै बनाना है प्रस्ना पांचवा है अंतर ग्याद कीजी कोई तीन तेहां पे चार अंतर दिया है जिन में से जो भ्याद है उनमें से कोई तीन अंतर ग्याद करना है पहला है आलाएंगी जनान एवां लाएंगी जनान दूसरा है नियामी तथा अनियामी परिवर्तान तीसरा है स्वापोसी तथा परपोसी पोसान बीधी चाओ था है आमलाएवां चार तो इस तरह से ये प्रासना है इन प्रासनों को अच्छे से जरूर त्यारी कर लेंगे व अपनाद